हेलो गाइस, दोस्तों आज मैं आपको लेकर के आया हूँ एक ऑफिस का इंटीरियर। दोस्तों ये जो साइट पूरा आपको देखने मिलेगी, इसके अंदर हम एक ऑफिस की पूरी प्लानिंग कर रहे हैं। दोस्तों ऑफिस की प्लानिंग के अंदर जो है आपको एक एमडी कैबिन, एमडी कैबिन के साथ में एक एग्जीक्यूटिव कैबिन, इसके साथ में जो है work station area, waiting area और रिसेप्शन एरिया भी देखने को मिलेगा। दोस्तों ये जो ऑफिस है एक चार्टेड अकाउंटेंट फर्म का ऑफिस हम डिजाइन कर रहे हैं, जिसके अंदर जो है काफी क्रिएटिवली एलिमेंट्स हमने यहाँ पे इसको बनाया दोस्तों। तो गाइस अगर आप चैनल के ऊपर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। तो गाइस इस ऑफिस के अंदर जो है माइका का आप देखोगे तो बहुत लाइट शेड के अंदर हमने इसको लेमिनेट इसका यूज किया हुआ है, काफी अच्छे ग्रेन्स के साथ में देखने को मिलेगा। इसके साथ में हमने एक ब्लैक प्रोफाइल जो है देखते हैं कि दोस्तों आप यहाँ पे ये एल्यूमिनियम की जो प्रोफाइल है वो स्लिम प्रोफाइल है, उसके अंदर ब्लैक पाउडर कोटिंग हमने करवाया हुआ है और इसके अलावा फ्लूटेड ग्लास के पार्टीशन हमने यहाँ पे काम में लिए हुए हैं। दोस्तों वीडियो के अंदर जो है काफी इंटरेस्टिंग जो है डिटेलिंग आपको देखने को मिलेगी, लास्ट तक पूरा वॉच कीजिएगा तभी आपको ऑफिस की पूरी जानकारी डिटेलिंग आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। चलेगा इस वीडियो को स्टार्ट कर। तो गाइस सबसे पहले जो है रिसेप्शन एरिया के ऊपर बात करते हैं। दोस्तों रिसेप्शन एरिया में देखोगे तो आपको एंट्री करते ही यहाँ पे पूरा ये रिसेप्शन टेबल जो है वो आपको देखने को मिल रही है। दोस्तों रिसेप्शन टेबल के ऊपर भी हमने जो है एल शेप में इसको डिजाइन किया है। इसके अलावा जो आप देखेंगे तो नीचे के साइड से हमने एक, अभी आप देखोगे तो प्लाईवुड का पूरा सरफेस दिख रहा है, जिसके ऊपर हम एक स्टोन फिनिश का जो लेमिनेट है उसको यूज करने वाले हैं। और नीचे साइड से पूरा यहाँ से आप देखोगे तो कोव लाइटिंग का इफेक्ट पूरा दिखेगा, जो यहाँ से पूरा टर्न होता हुआ और पूरा साइड टेबल तक पूरा देखने को मिल रहा है। दोस्तों बैकग्राउंड के अंदर क्योंकि रिसेप्शन जो है हमारी ऑफिस की मेन एंट्री है, इसको हाईलाइट करने के लिए हमने काफी सारी चीजों के साथ में प्ले किया है। पीछे बैकग्राउंड में आप देखोगे मेरे तो यहाँ पे एक डिजाइन आपको देखने को मिलेगा। ये जो डिजाइन एलिमेंट है दोस्तों, यहाँ पे एक कॉलम का स्ट्रक्चर के अंदर एक कॉलम है, उस कॉलम को जो है हमने पूरा इसको ट्रीट करते हुए डिजाइन एलिमेंट पूरा क्रिएट किया है। इसके अंदर देखोगे तो लूअर्स जो है फॉर्मेशन के अंदर S D H M R जो है उसके ऊपर आपको देखने को मिल रहा है। इसके ऊपर हम डीको पेंट करने वाले हैं दोस्तों। अब डीको पेंट हम कौन सा कलर करेंगे दोस्तों वो भी आगे वीडियो में देखने को मिलेगा। तीन सैंपल्स हमने यहाँ पे लगाए हुए हैं, तीनों सैंपल में से कौन सा वाला सैंपल जो है उसको हम फाइनल करने वाले हैं वो भी इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। तो दोस्तों बैकग्राउंड के अंदर आप देखोगे तो ये पूरा एक एलिमेंट है, इस एलिमेंट के साथ में मिड के अंदर भी आपको एक एलिमेंट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आप देखते हैं कि यहाँ पे मिड के अंदर भी एक एलिमेंट आपको देखने को मिलेगा पूरा, इसके अंदर भी पूरा हमने एंग्रेविंग का पूरा इसमें वर्क करवाया, पूरी ग्रूविंग की डिटेल के साथ में हम इसको डिजाइन कर रहे हैं। तो दोस्तों पूरा जो बैकग्राउंड है मेरा वो पूरा वुडन के एलिमेंट से काफी प्रिपेयर हमने इसको किया हुआ है। यहाँ देखोगे तो साइड के अंदर जो पार्टीशंस हैं उन पार्टीशंस के अंदर भी आपको यहाँ पे स्विच बोर्ड वगैरह मिलेगा। तो यहाँ की लाइटिंग का ऑपरेशन हम यहाँ से करने वाले हैं दोस्तों। अब दोस्तों बात करते हैं हम यहाँ पे सीलिंग लाइट्स। तो दोस्तों सीलिंग लाइट के ऊपर इस वाले एरिया के ऊपर यहाँ पे कुछ हैंगिंग सस्पेंडेड लाइट जो है उसको हम प्लान कर रहे हैं और सीधी उसकी जो लाइटिंग इफेक्ट है वो आपको टेबल को मिलेगा यहाँ पे इस जगह।
तो गाइस जैसे ही आप मेन डोर से आप एंट्री करोगे, एंट्री करने के बाद में आपको मेरे बैकग्राउंड के अंदर दो यूनिट्स आपको देखने को मिलेगी। लेफ्ट साइड के जो यूनिट है ये हमारा रिसेप्शन टेबल जो है रिसेप्शन एरिया होगा। राइट साइड वाला जो एरिया है ये पूरा वेटिंग जो लाउंज है इसको हम बनाने वाले हैं। और मेरे पीछे जो बैकग्राउंड के अंदर एक आपको जो एलिमेंट देखने को मिल रहा होगा दोस्तों, ये एलिमेंट हमने हमारी क्लाइंट की जो फर्म है उसके नेम को यहाँ पर रिप्रेजेंट करने के लिए ये एक एलिमेंट हमने यहाँ पे क्रिएट किया हुआ है दोस्तों। इस एलिमेंट के अंदर भी आप देखोगे तो डीको पेंट के साथ में यहाँ पे हम पूरा इसको बना रहे हैं। और इसके साथ में ये जो पीछे रॉ आपको जो फिनिश दिख रही है इसके अंदर हम कुछ स्टोन फिनिश के जो लेमिनेट्स है उसको यूज करेंगे। तो दोस्तों हमारी क्लाइंट की जो फर्म है उसके नेम को हम यहाँ पे पुट करने वाले हैं पूरा इस जगह यहाँ पे टॉप और बॉटम दोनों साइड से प्रोफाइल लाइटिंग इफेक्ट के साथ में हम इसको डिजाइन किया है दोस्तों। बनने के बाद में कैसा लगेगा वो भी आपको नेक्स्ट अगले वाले वीडियो के अंदर जानने को मिलेगा। तो गाइस मेरे बैकग्राउंड के अंदर देखोगे तो ये जो एरिया है पूरा ये सिटिंग एरिया हो गया। सिटिंग एरिया के साथ में यहाँ पे जो वर्क स्टेशन का एरिया स्टार्ट हो जाता है और इसके अंदर देखोगे तो ये एक हाफ हाइट का जो पार्टीशन है ये मिलेगा। इसके अंदर भी ये यहाँ पे हम कुछ लूवर्स के डिजाइन के साथ में यहाँ पे हम बनाने वाले हैं इसको, वो वर्क भी जल्दी ही आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये रही रिसेप्शन की बात। इसके साथ में दोस्तों अगर आप देखोगे तो सीलिंग जो एरिया है वो भी काफी क्रिएटिवली हमने जो है इसके अंदर हाफ राउंडेड जो है और फुल राउंडेड सर्कल्स के साथ में इसको प्ले किया हुआ है। तो गाइस अब बात करते हैं यहाँ पे एमडी कैबिन की। दोस्तों एमडी कैबिन के अंदर जो है आपको यहाँ पे एक पार्टीशन देखने को मिलेगा। इसके अंदर जो है फुल हाइट का डोर भी आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों ये देखते हैं कि यहाँ पे ये एल्यूमिनियम की स्लिम प्रोफाइल के साथ में ये डोर पूरा बनाया गया है। इसके अंदर इक्वली हमने थ्री पार्ट करके इसको काम में लिया है, जिनके अंदर सेंटर वाले जो मिड पार्ट है उसके अंदर आपको फ्लूटेड ग्लास देखने को मिलेगा, टॉप और बॉटम के अंदर जो है क्लियर ग्लास देखने को मिलेगा। तो ब्लैक प्रोफाइल के साथ में ये आपको डोर कैसा लगा दोस्तों वो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा आप। अब अंदर चलते हैं दोस्तों। तो जैसे ही आप कैबिन में आप अंदर एंटर होंगे तो एंटर होने के बाद में आपको यहाँ पे देखते हैं कि ये इसकी मेन टेबल जो है वो देखने को मिल रही है। इसके अंदर भी आप देखोगे तो काफी जो है डिजाइन एलिमेंट हमने इसमें प्रिपेयर किए हैं और अभी इसमें काफी कुछ वर्क इसमें बचा हुआ है। पीछे के जो लेवल देखोगे तो फर्स्ट लेवल ही हो गया, सेकंड लेवल ही हो गया, थर्ड लेवल ही हो गया, फोर्थ लेवल ही हो गया। तो हमने टेबल के अंदर काफी इसमें वर्क किया है, इसके डिजाइन के ऊपर हमने काफी एक्सरसाइज की है। उसको करने के बाद में यहाँ पे कुछ हम लूवर्स इसमें प्लान करने वाले हैं, यहाँ पे कुछ लेमिनेट यूज करने वाले हैं, यहाँ पे भी लेमिनेट यूज करेंगे दोस्तों। टॉप जो है आप देखते हैं कि यहाँ से एक राउंड शेप के अंदर यहाँ पे क्रिएट राउंड शेप के अंदर क्रिएट होता हुआ और ये टॉप जो है और साइड के अंदर पूरा यहाँ डाउन हो रहा है, जिसके अंदर भी आपको यहाँ पे एक राउंड शेप पूरी दिखेगी। तो इस टेबल टॉप के ऊपर जो है हम कोरियन यूज करने वाले हैं। कोरियन पूरा टॉप से लेकर के नीचे से स्टार्ट होगा और यहाँ से पूरा टर्न करते हुए इसके अंदर भी टेपर एजेस हैं, यहाँ से पूरा टर्न करते हुए और इस टेबल के ऊपर पूरा रोटेट होगा। तो दोस्तों अब बात करते हैं पीछे बैकग्राउंड की। तो जब मेरी टेबल आ गई, टेबल के लेफ्ट साइड के अंदर आपको यहाँ पे एक साइड टेबल जो है साइड रनर आपको देखने को मिलेगा। पीछे स्टोरेज के लिए हमने यहाँ पे पूरे कैबिनेट्स यूज किए हुए हैं। तो इस टेबल के पीछे जो बैकग्राउंड के अंदर एक फीचर वॉल हमने डेवलप किया है, इस फीचर वॉल के अंदर जैसे आप देखोगे यहाँ पे शोकेस जो है निश वगैरह हमने डेवलप किया है दोस्तों। इनमें भी डिको पेंट होगा, प्रोफाइल लाइटिंग का जो है यहाँ पे प्रोविजन पूरा छोड़ा गया है। टॉप और बॉटम के अंदर जो है स्टोरेज के लिए यहाँ पे हमने कुछ शटर्स यहाँ बनाए हुए हैं, देखते हैं कि यहाँ शटर्स हो गए। और इसके ऊपर भी माइका और डीको को हाईलाइट करने के लिए हमने यहाँ पे एक अलग से एक बॉर्डर पूरा हमने इसमें बनाया है, जो कि बाकी का जो लेवल है उस लेवल से प्रोजेक्टेड आपको देखने को मिलेगा। आप देख भी सकते हैं यहाँ पे कि ये लेवल डाउन हो गया और ये लेवल थोड़ा बाहर निकलता हुआ। इसके इवन आउटर साइड का जो है उस वो भी पूरा इसी लेवल के ऊपर है, मतलब कि डेढ़ इंची इसको हमने पीछे रखा हुआ है। यहाँ पर निशेस हो गए, ऊपर भी आपको पूरा स्टोरेज देखने को मिलता है। इसके अलावा जो है पीछे जो है वो आपको स्टोरेज मिल जाता है। यहाँ पे ड्रोवर्स की हमने प्लानिंग करी हुई है। प्लानिंग के साथ में आप देखोगे तो पीछे बैकग्राउंड के अंदर दोस्तों हमने यहाँ पे पूरा H D H M R जो है प्लाई उसको काम में लेके और उसके ऊपर हम डीको पेंट यहाँ पे करने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पे ऊपर एसी का प्रोविजन छोड़ा हुआ है और इसके अंदर हमने तीन जो शेड्स हैं कलर ऑप्शंस के वो हमने सैम्पलिंग यहाँ पे कराई हुई है। देखते हैं कि यहाँ पे एक पहले आपको एक ब्राउन शेड पूरा मिलेगा यहाँ पे, इसके नेक्स्ट जो है ग्रे शेड यहाँ देखने को मिल रहा है। तीसरा जो शेड है दोस्तों ये एक ब्लू टोन के अंदर हमने काम में लिया है। हमने जो है इसमें से कौन सा शेड जो है हमने फाइनल किया है उससे पहले मैं आपसे पूछूंगा कि आपको इन तीनों में से कौन सा कलर जो है ज्यादा पसंद आ रहा है दोस्तों। तो दोस्तों देखते हैं कि यहाँ पे भी हमने एक लोअर पूरा फॉर्मेशन हमने लिया हुआ है और इसके ऊपर भी एक शेप जो है हाफ राउंड हमने ऊपर प्लान किया हुआ है। यहाँ पे कुछ हम पिन बोर्ड यहाँ प्लान करने वाले हैं, तो जिसमें आपकी जो भी डेली रूटीन की या फिर आपको कुछ मेमोरीज वगैरह आपको रखना हो तो उसके लिए जो है आप यहाँ पे पिन बोर्ड को यूज कर सकते हैं। नीचे जो है इलेक्ट्रिक के जो पॉइंट्स हैं वो देखने को मिलेंगे। दोस्तों फर्नीचर का इंटीरियर जब हमें करना होता है तो हमें इन सब चीज़ों का ध्यान रखना होता है कि हमारी नीड क्या है, हमारी जरूरत क्या है। जरूरत के अकॉर्डिंग, हमारी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आपके पास में जितने भी इलेक्ट्रिकल के पॉइंट्स हैं वो सब आपको पहले ही प्लानिंग में रख के लेकर के चलना है, उनको आपको कंसिडर करना है कि जैसे मेरे पीछे के साइड में हो गया तो इसके ऊपर एसी का प्रोविजन हो गया, मुझे पीछे प्रिंटर भी यूज करना है, सबके लिए मैंने पूरा प्रोविजन यहाँ पे छोड़ा हुआ है। तो दोस्तों ये पीछे एक फीचर वॉल जो बनाई हुई है उसके ऊपर ग्रूविंग के पैनल के साथ में आप देखते हैं कि यहाँ पे इक्वली हाइट के अंदर फोर पैनल आपको दिखेंगे, विड्थ के अंदर जो है दो पैनल दिखेंगे। ग्रूव के साथ में इसको डिजाइन कर रहे हैं जो काफी ज्यादा इंप्रेसिव देखने को मिल रहा है। गाइस अगर आपको ये वीडियो ये कंटेंट आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you thank you for watching me. जय हिंद, जय भारत।